गाइस तो स्वागत है आज के इस डाउट क्लियर सेशन में और आज हम बात करने वाले हैं कुछ क्वेश्चंस को पिक करेंगे जो कमेंट सेक्शन में पूछे गए हैं अलग अलग कैंडिडेट्स द्वारा। तो सबसे पहले है अवास अहमद हैं, इन्होंने पूछा है कि sir please reply roll number and date of birth submit क्यों नहीं हो रही। तो ये पूछना चाह रहे हैं कि डेट ऑफ बर्थ और रोल नंबर सबमिट क्यों नहीं हो रहा। तो ये इशू बहुत सारे कैंडिडेट के साथ आ रहा है, वो भी ट्राई कर रहे हैं लगातार उसको लॉग इन करने की और प्रेफरेंस फिल करने की, मगर ये एरर आ रहा है और बहुत बार जो है वो प्रेफरेंस सबमिट नहीं हो पा रही हैं। तो इसमें जो है कुछ टेक्निकल एरर हो सकता है, आप फिर से ट्राई करो, कल फिर से ट्राई करो। अभी इसकी बहुत ज़्यादा लंबी डेट है, 25 तारीख तक आपको सबमिट करनी है ये अपनी प्रेफरेंस। तो अगर एक दो बार ट्राई करने के बाद भी सबमिट नहीं होता है तो फिर आपको जो है जे के एस एस बी के ऑफिशियल ईमेल पे जो है एक ईमेल डालना है। यहाँ पे आप अपना जो है roll number, date of birth mention कर दें, नाम भी मेंशन कर दें और अपने आपकी जो भी प्रॉब्लम है, जैसे लॉग इन नहीं हो रही है वो भी मेंशन कर दें। आपको जो है टाइम से जो है रिप्लाई मिल जाएगा, तो आपकी जो, जो भी प्रॉब्लम होगी वो हल हो जाएगी। <clears throat> तो फिर नीचे पूछते हैं सर ओपन नहीं होता है, तो सेम ही प्रॉब्लम है इनकी भी कि रोल नंबर और डेट ऑफ बर्थ डालने के बाद भी लिंक ओपन नहीं हो, हो रहा है। तो बहुत सारे कैंडिडेट ने पहले भी ट्राई किया मगर उनका भी जो है लिंक ओपन नहीं हो रहा है। तो आप सभी से यही रिक्वेस्ट है कि आप थोड़े दो तीन बार फिर से ट्राई करें। ऐसा तो फॉर्म फिल करते टाइम भी होता है कि कई बार फ़ोटो अपलोड नहीं होते, कई बार सिग्नेचर अपलोड नहीं होते, तो फिर एक दो बार ट्राई करने के बाद वो खुल जाता है लिंक। तो आप जो है कल फिर से ट्राई करें, अगर कल भी नहीं होता है तो फिर आपको जो है जे के एस एस बी की ईमेल पे जो है एक ईमेल डाल देना है, जो भी आपको दिक्कत आ रही है वो उसमें सारी एक्सप्लेन कर देनी है। साथ में ही अपना roll number, date of birth भी मेंशन कर देनी है और अपना जो डोमेन नेम है जिस पोस्ट के लिए आपने अप्लाई किया है वो भी ज़रूर मेंशन कर दें। विशाल ठाकुर जी बोल रहे हैं नहीं है भाई, ये सिलेक्शन कैंडिडेट एक्ट 2010 के हिसाब से रिक्रूटमेंट हो रही है, डिस्ट्रिक्ट वालों को फर्स्ट प्रेफरेंस मिलेगी। तो विशाल ठाकुर जी ऐसा नहीं है, क्योंकि ये वाली रिक्रूटमेंट में जो भी एडवर्टीज़ आई थी तो उसमें ऐसा कुछ भी मेंशन नहीं था। अगर ऐसा होता तो फिर प्रेफरेंस नहीं ली जाती जे के एस एस बी द्वारा, क्योंकि प्रेफरेंस इसीलिए ली जा रही है कि जो जिनका मेरिट हाई है उनके अकॉर्डिंग उनको जो है वो सीट मिले, उसकी वजह से ही प्रेफरेंस ली जा रही है। अगर ऐसा ही करना होता तो फिर प्रेफरेंस लेने की कोई ज़रूरत नहीं थी। तो राजा बाई हैं, A A total nonsense open merit में कोई भी 90%। तो आ, मेरे को इनका क्वेश्चन जो है वो समझ नहीं आ रहा है, कुछ जो समझ आ रहा है वो कुछ आ, लगता है कि ये बोल रहे हैं कि 90 परसेंटाइल होने के बाद भी इनको जो है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए नहीं बुलाया गया है। तो वो जो है वो उस पर हम कोई भी कमेंट नहीं करना चाहेंगे, क्योंकि हो सकता है कि 90 तक जो है वो कट ऑफ पहुँचा ही ना हो, क्योंकि जो भी ये लिस्ट आई है ये वन बाई फाइव पे आई है, मतलब एक पोस्ट के लिए फाइव कैंडिडेट रखे गए हैं, तो हो सकता है नाइन नाइन्टी परसेंटाइल वाला कैंडिडेट जो है उस लिस्ट में फॉल नहीं किया हो, उसका रैंक जो है वो बहुत ही लो होगा, तो उसी वजह से जो है उसको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए नहीं बुलाया गया। क्या डिस्ट्रिक्ट वाली पोस्ट की जीएमसी पोस्टिंग में होगी या डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल या पीएचसी में होगी? तो अगर आपके डिस्ट्रिक्ट में अगर पीएचसी है तो आपकी पोस्टिंग पीएचसी में भी हो सकती है, अगर आपके आपके डिस्ट्रिक्ट में डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल होगा तो वहीं वहाँ भी हो सकती है। तो जो जीएमसी की पोस्टें हैं वहाँ पे जो है वो जीएमसी पे ही रहना है, वो जीएमसी का स्टाफ अलग से होगा, तो आपको जो है जीएमसी में ही पोस्टिंग होगी। अगर आप जी जीएमसी के लिए अप्लाई करते हो, जैसे जम्मू जीएमसी के लिए करते हो तो जम्मू में आएगी, श्रीनगर करते श्रीनगर के लिए करते हो तो श्रीनगर के लिए आएगी। तो डिस्ट्रिक्ट की अगर बात की की, की जाए तो डिस्ट्रिक्ट में जो भी हॉस्पिटल होगा जहाँ पे वो आपकी पोस्ट होगी वहाँ पे आपको जो है ट्रांसफ़र किया जा सकता है या वहाँ पे ही अपॉइंट किया जा सकता है। तो नेक्स्ट है, it shows roll number date of birth combination does not exist, please recheck. तो ये बोल रहे हैं कि रोल नंबर और डेट ऑफ बर्थ का जो कॉम्बिनेशन है वो डालने के बाद भी जो है लिंक ओपन नहीं हो रहा है और उनको वो जो है प्रेफरेंसेस को सबमिट नहीं कर पा रहे हैं। तो आपसे भी यही रिक्वेस्ट है कि आप जो है थोड़ी देर के बाद ट्राई करें या फिर कल से ट्राई, कल फिर से ट्राई करें। अगर कल भी नहीं होता तो आप भी जो है जेकेएसएसबी को एक ईमेल डाल सकते हैं। तो सेम ही क्वेश्चन पूछा जा रहा है, तो आप सभी के लिए सेम ही रिप्लाई होगा। तो आई होप आप सभी का डाउट जो है वो क्लियर हो गया होगा। अगर फिर भी आपका कोई डाउट है कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं, ताकि हम उसके लिए एक नेक्स्ट वीडियो लेके आ जाएं।